Hello everyone, तो कैसे हैं आप लोग, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से लास्ट वीडियो में हमने बात किया, टाइम टेवल के बारे में NIH में एडमिशन लेने के लिए कौन-कौन से डॉकुमेंट्स की जुरुत पड़ेगी अब इस वीडियो में हम बात करेंगे, जो डॉकुमेंट्स चाहिए है इडमिशन के लिए उनको किस फॉर्म में लाना होगा ये जो प्रोस्पेक्टस है, उस प्रोस्पेक्टस में पेज नंबर 51 से लेके 67 तक की आपके काम की चीज है, मैं आपको रेकेमेंट करूँगा की 51 पेज से लेकर के 67 तक आप सब की दो-दो कौपी निकल वा ले, एक कौपी आपको कॉलेज में जमा करनी है और दूसरा कौपी आपको अपने पास रखना है, फौर दा परसनल यूज ये है बॉन्ड पेपर, एनेक्सटर टू में दिया हुआ, 50,000 का बॉन्ड पेपर, इसको आपको प्रिंट कराना होगा और प्रिंट करवाके, आपको कोट में जाके, फिर इस पे सारे प्रोसेस करवाने होंगे अस्टैम्प होना चाहिए, लीग अस्टैम्प, ये होना चाहिए, 100 रुपीज के स्टैम्प, पेपर, पे और इसका काम क्या होता है, ये मैं आपको बताता हूँ जैसे कि आपने एडमिसन यहां ले लिया, आपने डॉकुमेंट्स जमा कर दिया उसके बाद आपको मन किया कि नहीं मुझे यहां एडमिसन ने लेना है, कहीं और लेना है, राउंड टू में या फिर बीच, अगर आप स्टड़ी कर रहे हैं, बीच में आपका मन बदल गया, आप जाना चाहते हैं, यहां से छोड़के तो उस टाइम पे क्या होता है, ये आपका एक प्रूफ रहगा कि आपने एक बॉन्ड पेपर पे साइन किया था कि आपको जब भी बीच में कोर्स छोड़के जाना होगा, तो आप पचास जार का फाइंड जमा करके ही जा सकते हैं, तो ये उसके लिए लिया जाता है, तो ये आप ध्यान में रखियेगा, एड्मिसन लेने से पहले, तो यहां पे आपका नाम, सिगनेचर, एड्रेस, सब मैं एक सर्टिफिकेट की बात करता हूँ, जिसके बारे मुझे अच्छा से पता है, तो मैं हूँ OBC student, तो मैं OBC के बारे में बता देता हूँ, वैसे ही EWS and SCST physical handicap के बारे में ज्यादा बताने की जुरत नहीं पड़ेगी, सारा कुछ, मैं फिर से बता रहा हूँ कि सारा आप निकाल के, तब आप legally इसको DM से सिगनेचर कराना है, SDO से सिगनेचर कराना है, जिससे भी सिगनेचर कराना है, इस पेपर पे सिगनेचर होना चाहिए, I hope कि मेरे बताने से आपको समझ में आ रही होंगी बाते, अगर अब फिर भी आपको नहीं आ रही है तो आप मुझ to Central Education Institute under the Government of India तो ये है OBC के लिए An Excer for OBC Certificate के लिए है ये एक OBC Certificate ही मान लिजिए College में admission लेने के लिए तो इसका आपको print out निकलवा के उसके बाद cash certificate पनवा के फिर आपका यहाँ पर last में एक दिया होगा District Magistrate का signature और उसका seal होना चाहिए जब आप करवाएंगे ये काम तो ये seal जरूर देख लिजिएगा यहाँ पर काफी लोग धोखा खा जाते हैं इसके बाद यहाँ पर में दिया गया है आपका नाम भरना है आपके father का नाम भरना है village और town कहां से belong करते हैं वो सारी चीज़े आपको भरनी है नीचे भी वही चीज़ है यहाँ पर आपका date और यहाँ पर आपका TM का signature और वहाँ का seal होना बहुत जरूरी है उसके बाद declaration आपको देना है OBC candidate होने का इसका भी आपको print out करवा के यहाँ पर आपका signature लगेगा time और date place लगेगा नीचे आते है नेक्सचर 6 में तो SCST वालों के लिए दिया गया है जिस तरह सो OBC का था उसी तरह से SCST वालों का भी है वहाँ भी signature होना चाहिए place, date, name with the seal of office यह सब होना चाहिए signature और designation होना चाहिए अब आते हैं physical handicap की बाते है certificate of the disability नेक्सचर 7 में अब एक photocopy की जरुवत पड़ेगी अब आते हैं medical certificate नेक्सचर 8 में medical certificate जब भी आप admission लेने के लिए आएगा यहाँ पे यही वाला print out लेके आना है आपको जो भी काम होगा इस print out पे होगा process बता रहा हूँ कि नेक्सचर 8 का एक print out आपको निकलवा के आपको फीर से जाना होगा hospital वहाँ पे civil surgeon से आपको sign करवाना होगा और वहाँ का seal होना compulsory है seal और signature दो चीज़ होना बहुत जरूरी है है documents पे जैसे medical certificate, OBC certificate TWS certificate, SCST physical handicap जो भी है आई होब की इतना बोलने के बाद आपको बाते समझ में आ रही होंगे चलिए अब आगे बढ़ते हैं एनेक्सचर 9 पर आते हैं एनेक्सचर 9 पर यहाँ पर दिया गया है about the hostel परफॉर्मा तो girls hostel की बात की जाए तो वो तो अभी नहीं मिलेगा आपको तो वैसे जिरॉक्स आप इसका फोटो कॉपी करवा सकते हैं प्रिंट आउट निकलवा सकते हैं बट फिल करने की जुरुद नहीं है तो कि अभी आपको hostel नहीं मिलेगा वैसे ही boys hostel का है boys hostel का new boys hostel जब तक बन जाता है उसके बाद आपको मिल जाएगा एनेक्सचर 10 परफार्मा फोर अंडर्टेकिंग बाई दा स्टुडेंट ये परफार्मा दिया है अंडर्टेकिंग आफ दा स्टुडेंट वो भी एक चीज़ यहाँ पे फिर से मैं मिंसन कर देता हूँ यहाँ पे आपको 10 रुपे के स्टाम पेपर पे बना के लाना होगा अंडर्टेकिंग बाई दा स्टुडेंट और फिर यहाँ पे आते हैं अंडर्टेकिंग बाई दा गार्जियन वो भी 10 रुपे के स्टाम पेपर पे ठीक है आगे आते हैं एनेक्सचर 12 यहां भी आपको 10 रुपीज के stamp paper पे बना के लाना पड़ेगा और यह है anti-ragging FADP आगे आते हैं anti-ragging by the student यहां भी आपको 10 रुपे का stamp paper पे बना के लाना होगा education gap certificate इसको gap certificate आपको बनवा के लाना पड़ेगा वो भी 10 रुपीज के stamp paper पे तो यह चीजे आपको सारी चीजे लानी पड़ेंगी नीचे है important notice दिया गया है NCH के द्वारा वो आप पढ़ लिजेगा बाकी मैंने सब कुछ बता दिया इससे ज़्यादा आपको कुछ करने की जरुवत नहीं है मैंने सब चीजे explain कर दिया है I hope कि यह prospectus आपको पूरा समझ में आ गया होगा मैंने अपने तरब से पूरी कोशिस की है आपको समझाने की फिर भी आपको अगर नहीं समझ में आया तो एक बार मुझे comment करके बोल सकते हैं और आप मुझे यह भी बता सकते हैं कि अगला वीडियो आपको किस तरह का वीडियो चाहिए और आप NH के बारे में क्या जानना चाहते हैं